हेई बार दोस्तो केमचो मित्रो मजामाने चालो मित्रो आजे आपने तमारा धोरण साथ ना गुजराती विशय पाठिय पुस्तक नी अंदर पेज नंबर 48 उपर आवेल पाठ नंबर 70 जीवराम भट एनो आपने आगलना विडियो लेक्चेर नी अंदर थोड़ो अभ्यास क करिये पाठ सतर जीवराम भट पाना नंबर 59 पर आपने नजर करिये तो पाना नंबर 59 उपर जे शलोक आवेलो छे तेनो आपने अभ्यास करी लिदो हतो हवे आपने आगल अभ्यास करिये बराबर नमंती फली नो व्रुक्ष नमंती गुणी नो जनह शुषक कास्ठम च नमंती कदान चनम एटले के फोल वाला जाड नमे के गुण वाला मानस नमे पन सुकू लाकडू के मूर्ख कदिये नमता नथी आपने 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 आगल अभ्यास करिये तैयार शुने बदा चलो पाना नंबर 59 उगण पचाश चे एबोले छे लाइने आपे छे लियो काँड यश्यू आ काल करण के जिवराम भट जेछे एणने कागल माचवा आग्यों हतो सोमनाथ पासे बेराबर सोमनाथ भाई ये कालवत्नाप् हेंक टूसर हें? लाव वान्फ शो सोमनाथ कालवत्नाप्पण struggling कालवई चों करेंक स्कें गयरिया लियो आ कागल रंगलो, कारण के में तमने पहलाज कहिँ तू, जिया पण नाटक होई त्या रंगलो अने रंगलीनू पात्र तो होई अज, रंगलो कहे छे जो जो भायो सुर्दास जी कागल वांचे छे, सुर्दास जी एटले जहने आखोन न होई, अथवा तो द्रश्टी नहोई तेवु ब्यक्ती, खरेकर वांचे के शુँ, बधाने नवै लागी, क्या आतो अभिमानी छे, खरेकर ए ओचु देखे छे, M चता, पो ते ओचु देखे छे, ए वात जाहे ठवा दिता नथी, तो खरेकरो वांचे के शुँ, ए कागल वांचे बराबर साचो आवे रगनात बोले छे सोमनात ने कहे छे एमा तो जीना अक्षर छे पेला मोटा अक्षर वालो कागल वाचवा आपयो होत तो ठीक बराबर जीवराम भटने कागल सोमनात आपयो एटले रगनात कहे छे सोमनात ने के ते जे कागल आपयो एमा तो जीना अक्षर छे जो ते ज दिवा जिवा अक्षर छे, मेजे कागल आप्यों छे, एमा काई जिना अक्षर नथी, सोबनात रगनात ने जवाब आपे छे, जीवराम कहे छे, आल्यो त्यारे तमारो कागल अमारे नथी वाचुओ, बेराबर जीवराम भट पोते ओछु देखे छे, परन्तु ए वातनो स् चके तेवो कागल छे, औने जीवराम भट कहे छे, कि हुँका या अंधलो नथी, मारे तमारो कागल वाचुओ, नथी, सोमनात कहे छे, केम थयू, बेराबर प्रश्न पूचे चे रगनात ने, जीवराम भट जवाब आपे छे, तमे कहो छो, कि आंधलो वाची शके तेवा अक्सर छे, तो अमे का या अंधला नथी, बेराबर, तमे कितो कि आंधलो वाची शके ने, तेवा अक्सर छे, एवो कागल में आप्यो छे, तो हुँका या अंधलो नथी, के एवा अक्सर वाची ये, देखतो वाची शके, एवो कागल होई, तो अमे वाची ये, बेराब त्राण आंगलियों बतावी ने जीवराम भट आकेकला आंगलाचे कहो जो ये गंगा छे प्रश्ण पुछे जीवराम भटने बेराबर आकेकली आंगलियों चे बतावो तो जीवराम भट कहे छे कहिए तो तम्हें शू आपशो गंगा ने सामो प्रश्ण पुछ छे बेराबर गंगा जे त्रण आंगल यो बतावी ने कहे छे ने जीवराम भट ने कि आ केकलाई आंगल यो छे ते कहो तौँ जीवराम भट सामे कहे छे गंगा ने, कि जो अमे तमने जवाब आपी शू तो तमे अमे शू आप शो, बेराबर सामे काईक मांगणि करे छे गंगा कहे छे लाखेनी लाडी आपी छे ने हवे बिजुशू आपी ए बेराबर गंगा शु कहे छे जीवराम भटने अमे तमने अमारी दिकरी तो परणावी दिधी छे तो हवे तमारे बिजुशू जोई ए छे जो अत्यारे देखी शकता हो तो कहो शुके छे जो तमारी पासे खरेखर आखो होई तम ये बालता होई तो मने कहों के मे तमने के टली आंगलियों बतावी छे जीवरां कहिछे एमाशू कहवु छे 5 छे जीवरां भटने कि आखी हाथेनी हथी और खुल्ली मुकीने किदी होसे क्या केतला छे जीवरां भट कहिछे एमाशू जुआ अब आपपनो 5 आंगलियो छे गंगा कहिछे जुठा पड़िया जुठा पड़िया, एम करीने गंगा हसे चे, कारण के जिवराम भट शेशुचे जमाई चे, बराबर, एले गंगा मचाक करे चे, जुठा पड़िया, जुठा पड़िया, जीवराम कहे चे, शी रिते जुठा पड़िया, बराबर, कारण के जीवराम भट एटलू होशियार पात्र छे के गम्मे ते रिते वाकमा आव तोज नथे कई रिते अमें चुठा पड़िया अवे आवयो रंगलानू पात्र बराबर मित्रो चलो पाना नंबर पचाश रंगलो आवयो जो चित्रनी उपर पाछो एक दोहरो छंद आपेलो छे बराबर दोहरो ए चंद नो प्रकार छे अभीमानी ने अंतरे बासे जो निज भूल तोपन तेनी जीब थी कदी नहीं करे कबूल एकले आजे दोहरो नामनो चंद छे एनो वाक्ये शू एनो अर्थ सू थशे आजे आपेलो छे जे चंद लखेलो छे अभीमानी ने अंतरे बासे जो निज भूल तोपन तेनी जीब थी तोपन पोता नी जाते कदी नहीं करे कबूल एकले आखी पंगती नो अर्थ एवो थाई कि अभीमानी व्यक्ती ने पोता ने जो खबर पड़े कि आमारी भूल छे तोपन एक यारे पोता नी जीब थी पोता ना मोडे क्यारे मान शे नहीं कि हा आमारी भूल हती गंगा कहे छे त्राण आंगल यो उभी राखी ने बे आंगल यो वाली ने मैं पूछिऊ हतू अने बे आंगली वालेली जोई हती इले मैं तमने कूल आंगल्योंनों सर्वालों कहियों के पाच आंगल्यों छे ते बदी मली ने पाच दीठी बदी आंगल्यों थाई ने पाच आंगल्यों जोई माटे मैं तमने 5 कही तमें क्यारे M पुछी हतू के केटली उबी औने केटली वालेली छे जिवराम भट कोई पन रिते पोतानी भूल स्विकारता नथी शु कहे छे मैं 5 आंगलियों जोई बराबर तमें क्या है उखी हतू के केटली आंगलियों वालेली छे ने केटली आंगल्यों उभी छे तम्ने स्पष्ट प्रष्णों पुछ्यों हद तोहुं तमने स्पष्ट जवाब आपत सोमनात पाचे आंगला खुला राखी ने वारू आ केतली आंगलियो छे कहो जोएए बराबर हवे सोमनाथ पोते बद्दी आंगलियो खुली राखेचे पाचे पाच ром कंहेचे वारू एटलेके भला मानस आ केतली आंगलियो छे कहो जोएए जिवराम बीजी तरफ गने चे आएक बे त्रण अने चार छे बराबार जिवराम भड जोब आपे छे, तमे जे मने आंगल्यों बतावी छे, ते चार आंगल्यों छे, सोमना जुठा पड़िया, जुठा पड़िया, सोमना थे पन कहिँ हे जिवराम भड, तमे आवखते पन जुठा पड़िया, जिवराम भड कहे छे, शीरी ते जुठा अमे कदी जुठा पड़िये ज नई हुँ क्यारे जुठो पड़ू नई बराबर हवे फरीवार पाछो अहीं एक छंद आपे लोचे जेनू नाम चे उप जाती छंद वाचाल जो वाद व्रुथाज थापे तथा पीते सत्य कदीज करीज आपे वाचाल जो वाद व्रुथाज थापे तदापी ते सत्य करी आपे वाचाल व्यक्ती बोलकू व्यक्ती होई क्यारे पन वाद विवाद मा उतरे संकष मा उतरे तो त्यारे ते पोते रजु करेली वाद कदाज खोटी होई तो पन ते वातने सत्यज करी आपे, पो ते जे बोले होई, ते ज साचु बाकी बदु जुठु, ते उते साबीत करी आपे, जिवराम भट जेम कहे छे तेम, अमे कदी खोटा पड़िये ज नहीं, पछी निचे उपजाती व्रुत, एवो छंद आपे होचे, वाचाल जो मानस उतर्यों होई, वाचाल एटले बोलको मानस संगश्मा उतर्यों होई, तो ते पोतानी खोटी वात होई, तेने पन साचीज करी आपे, ओके मित्रों, तो आपने अहीं अटकिये, छीए, मैं तमने आगलना वीडियो लेक्चुर्स माँ पन होमबर कापियो हत्तु, अने रूटी प्रयोगो लखवाना, छे, शब्दार्थ अने रूटी प्रयोगो लखवाना, अने आ आखाई पाठनू वांचन करवानू छे, ओके मित्रों,